तो और भाई लोग क्या हाल है यार, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं b pharma entrance exam के फॉर्म के बारे में और पेपर के बारे में कि और जिन लोगों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा था उनके लिए एक बहुत अच्छी खबर आई है, बहुत ही अच्छी खबर आई है जिन लोगों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा था। तो इस वीडियो को बहुत ज़्यादा ध्यान से देखो क्योंकि पूरी वीडियो आप लोग देखते नहीं हो, फिर कमेंट में पूछने लगते हो कि तैयारी कैसे करें, फॉर्म कैसे भरें, लास्ट डेट क्या है। तो ये कंप्लीट वीडियो है b pharma entrance exams के फॉर्म से रिलेटेड। अगर आपको फॉर्म भरना है अभी भी टाइम है आपके पास, क्योंकि एंट्रेंस एग्ज़ाम के फॉर्म की डेट, फॉर्म सबमिशन की डेट एक्सटेंड कर दी गई है। मैं UPCET की बात कर रहा हूँ। इससे पहले जो UPTU या AKTU के नाम से पेपर होता था inter B pharma entrance exam के लिए, बहुत सारे कोर्सेज हैं, लेकिन उसमें मैं जो बात करता हूँ, मैं Pharmacy entrance exam की बात करता हूँ। तो मैं इस वीडियो में भी Pharmacy entrance exam की बात कर रहा हूँ। तो जिन लोगों ने अभी भी फार्मे UPCET क्या है, ये यूपी में एक यूपी का स्टेट बोर्ड एक एंट्रेंस एग्ज़ाम करवाता है जिसे इस बार NTA conduct कर रहा है। तो उससे में होता क्या है कि वो एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद आप जितना अच्छा स्कोर करोगे आपको उतना ही अच्छा कॉलेज मिलेगा, जितनी अच्छी आपकी रैंक होगी उतने अच्छे से अच्छा आपको कॉलेज मिलेगा। तो और वो कॉलेज सिर्फ आपको यूपी में मिलेगा और यूपी के जितने भी प्राइवेट या गवर्नमेंट कॉलेज हैं आपको इस एंट्रेंस के थ्रू मिल जाएंगे। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये एंट्रेंस एग्ज़ाम का फॉर्म सिर्फ कोई यूपी का ही रहने वाला भर पाए या जिसकी डोमिसाइल यूपी की है वही भर सकता है। ये फॉर्म इंडिया में आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप बिल्कुल भर सकते हो, लेकिन आपको जो कॉलेज है वो सिर्फ यूपी में मिलेगा। यूपी वाले तो भर ही सकते हैं, यूपी के अलावा भी जो अदर स्टेट के लोग हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं इस फॉर्म के लिए, पेपर दे सकते हैं, पेपर में बैठ सकते हैं, अच्छा स्कोर करने के बाद कॉलेज भी ले सकते हैं, लेकिन वो कॉलेज सिर्फ उनको यूपी में मिलेगा। अब फॉर्म की बात कर लेते हैं। जो फॉर्म की लास्ट डेट थी वो 20 जून थी, तो 20 जून से बढ़ा के आप देख पा रहे होगे स्क्रीन पे 6 जुलाई 2021 कर दी गई, अप टू 5 PM, मतलब कि शाम के 5 बजे तक आप फॉर्म सबमिशन कर सकते हो 6 जुलाई तक। और जो लास्ट डेट है फ़ी पेमेंट की, और फ़ी पेमेंट की वो 6 जुलाई है शाम की रात के साढ़े ग्यारह, वो ग्यारह पचास तक। और फिर उसके बाद ही सात आठ से चौदह तक, आठ जुलाई से चौदह जुलाई तक करेक्शन डेट या करेक्शन विंडो आ जाएगा। मतलब कि अगर आपकी फॉर्म भरने में किसी की बहुत मतलब जो लोग पहले भर चुके हैं उन लोगों से कुछ गलती हो गई होगी तो उसको सही कराने के लिए करेक्शन विंडो खोली जाएगी छः से आठ दिन, छः दिन के लिए, मतलब एक हफ्ते के लिए। तो अभी तक जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरा है वो बिल्कुल बेफिक्र हो जाए, फॉर्म भर ले। और कहीं ना कहीं ये फॉर्म एक्सटेंशन की डेट जो है, ये सबमिशन फॉर्म सबमिशन की एक्सटेंशन कर दिया गया है। इसकी वजह से अगर आपको पॉजिटिव चीज़ लेनी चाहिए कि पेपर जो हो रहे हैं वो अगस्त में भी नहीं पॉसिबल है, अगस्त में भी पेपर नहीं पॉसिबल है, मतलब कि सितंबर में ही हो सकता है पेपर के चांसेस, मुझे ऐसा लग रहा है। और मैंने ऐसे ही दो तीन वीडियो में मैं बोल भी चुका हूँ कि पेपर जो होंगे वो सितंबर में ही होंगे एंट्रेंस एग्ज़ाम के। तो आपके पास बहुत ज़्यादा सफिशिएंट टाइम है इस बार प्रिपेयर करने का। और ज़्यादा इधर उधर की बातें मत सोचो, अपना सिलेबस पढ़ो, काफ़ी ज़्यादा टाइम है आपके पास। और जिन लोगों ने अभी फॉर्म नहीं भरा है वो लोग फॉर्म भर दें, और जिन लोगों के कांटेक्ट में ऐसे लोग हैं जो ट्वेल्थ में थे या फार्मेसी करना चाहते थे और उन्होंने किसी भी वजह से वो फॉर्म नहीं सबमिट कर पाए हैं, तो वो फॉर्म सबमिट कर दें। और मुझे नहीं लग रहा है कि इस डेट के बाद अब आगे चल के एक्सटेंड होगी डेट एग्ज़ाम की या फॉर्म सबमिशन की डेट, इसके अलावा आपको कोई और मौका मिलेगा। तो ये आपके लिए मे बी लास्ट चांस हो, तो इस बार ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बार फॉर्म को भरें जो लोग नहीं भर पाए हैं। और जिन लोगों ने फॉर्म भर दिया वो अपनी तैयारी अच्छे से करें। और करेक्शन की डेट जो है वो आठ से चौदह जुलाई तक आ जाएगी, और उसके बाद ही पेपर जो होंगे वो अगस्त के बाद ही पेपर होंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। तो आपके पास अभी भी बहुत ज़्यादा सफिशिएंट टाइम है, तो अपनी तैयारी और अच्छे से करें। और किसी को भी कोई प्रॉब्लम रहती है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पे आप मुझसे कोई भी क्वेरी पूछ सकते हो पेपर से रिलेटेड। और किसी को प्रीवियस ईयर के पेपर चाहिए तो टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम पे हमने पेपर दो तीन साल के अपलोड कर रखे हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में। होपफुली ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही होगी। Thank you.